अच्छा मेरा एक सवाल है तुम लोगों से, अगर मैं तुमको बोलूं कि करेंटली यूरोप में तुम्हारी टॉप तीन टीम्स कौन सी हैं, squad depth wise, talent wise और डेफिनेटली यहाँ पर क्वालिटी वाइज, तो उसमें से तुम मेजॉरिटी लोग जो होंगे वो यहाँ पर नाम लेंगे आपकी फ्रांस की टीम का, देन आपकी इंग्लैंड की टीम का, और फिर तीसरे नंबर पे मोस्ट प्रोबेबली आपकी टीम आएगी Portugal. और ये Portugal का वो स्क्वाड है जो यहाँ पर जनरेशनल बताया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर अभी जो टैलेंट पूल अगर हम देखें Portugal नेशनल टीम से जो निकल के आ रहा है वो काबिल तारीफ है। और डेफिनेटली यहाँ पर 2004 में जब Portugal नेशनल टीम के साथ अपना पहला International tournament खेल रहे थे क्रिस्टियानो Ronaldo, तो उन्होंने यहाँ पर फाइनल में जगह बनाई थी और अनफॉर्चुनेटली ग्रीस के अगेंस्ट वो अपना पहला International tournament जो था वो हार गए थे। और उस दिन Ronaldo ने ठाना था कि आगे चलकर मुझे अपनी नेशनल टीम के साथ एक ट्रॉफी तो लिफ्ट करनी ही करनी है, जिसका सपना उनका पूरा हुआ 2016 में जाकर। अनफॉर्चुनेटली वहां पर फाइनल में दिमित्री पायट के काफ़ी डेंजरस टैकल के बाद Ronaldo को साइडलाइन होना पड़ा था फाइनल में, एंड अर्ली सब्स्टिट्यूशन होने की वजह से यहाँ पर टीम बैकफुट पे चली गई थी। लेकिन पता है इस साल की टीम में और 2016 की टीम में मेन डिफरेंस क्या है? क्योंकि आज हम इस एपिसोड में, आज हम इस video में बात करने वाले हैं Portugal नेशनल टीम के Euro 2024 के स्क्वाड के बारे में। तो video पूरी देखिएगा और video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और यहाँ पर बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आपको रोज हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे टाइम टू टाइम। तो चलो बिना वक्त बर्बाद के यहाँ पर सीधे मुद्दे पे आते हैं। तो जैसे कि मैंने बोला कि 2016 की जो टीम थी वो यहाँ पर यूनिटी वाइज बहुत स्ट्रांग थी। आपने देखा था कि उस पूरे tournament में आपके लुइस नानी के गोल्स आए थे, रिकार्डो कैरिज्मा ने आकर यहाँ पर गेम बदले थे, जाओ मारियो आपके बहुत मेन प्लेयर बन के निकले थे, जाओ मोटिनो की परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार थी एंड फाइनल जिताने वाला बंदा वो बना था जिससे किसी ने गोल एक्सपेक्ट नहीं किया था, एंड that was Eder. और यहाँ पर Eder के उस गोल ने फ्रांस को, फ्रांस की सरजमी पर Euro 2016 का फाइनल हराया था एंड Portugal की हिस्ट्री में पहली बार उन्होंने कोई ट्रॉफी लिफ्ट की थी। अब यहाँ पर Portugal नेशनल टीम 2016 के स्क्वाड से अगर इस 2024 के स्क्वाड को कंपेयर किया जाए तो लाख गुना बेहतर हो चुकी है। यहाँ पर अगर मैं मैच विनर्स की बात करूं तो उस 2016 की टीम में गिने चुने नाम थे जिनके ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते थे। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको स्क्वाड बता देता हूँ कि क्या स्क्वाड है, जिससे कि आपको क्लैरिटी मिल जाए कि यहाँ पर जो 26 लोग इस Euro 2024 में Portugal नेशनल टीम के लिए पार्टिसिपेट करने वाले हैं वो आखिरकार है कौन। तो गोलकीपिंग डिपार्टमेंट में आपके पास है डिएगो कोस्टा जो करेंटली पोर्तो के लिए खेल रहे हैं, देन रूई पत्रीसियो जो कि रोमा के गोलकीपर है, एंड जोजे सा जो कि प्रीमियर लीग में वूल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। <coughs> देन उसके बाद अगर मैं डिफेंडर्स का नाम यहाँ पर लूँ तो डिफेंडिंग भी इनकी काफ़ी सॉलिड है। यहाँ पर इनके पास फुल बैक्स में काफ़ी अच्छे ऑप्शंस हैं। जाओ कैंसेलो बार्सिलोना करेंटली अभी एक्टिव थे, वैसे तो देखा जाए तो मैन सिटी के ही अंडर कॉन्ट्रैक्ट बाउंड प्लेयर हैं। उस, <clears throat> उसके बाद यहाँ पर अगला नाम भी आपके मैन सिटी से ही आता है, रूबेन डियास का, then Diogo Dalot from Manchester United, then <clears throat> Goncalo Inacio Sporting CP के हैं जो कि अभी रडार पर हैं यूनाइटेड और लिवरपूल दोनों के।
देन उसके बाद पीएसजी के फुल बैक यहाँ पर नूनो मेंडेश। देन ऑब्वियस ही बात है one of the finest defenders of this modern generation Pepe, जो कि पोर्तो के लिए खेल रहे हैं। देन आपके नेल्सन सेमेदो जो कि वूल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। एंड फाइनली एंटोनियो सिल्वा, जिनके ऊपर भी रियाल मैड्रिड, मैनचेस्टर यूनाइटेड और बाकी क्लब्स की नजरें हैं, जो कि करेंटली खेलते हैं यहाँ पर बेनफिका के लिए। उसके बाद अगर मैं मिडफील्ड में आऊँ तो मिडफील्ड में इनके पास हैं ब्रूनो फर्नांडिस यूनाइटेड के लिए और Portugal के 2020 से लेकर अभी तक के सबसे शानदार मिडफील्डर। स्टैटिस्टिक्स वाइज अगर आप बात करोगे, गेम परफॉर्मेंस वाइज अगर आप बात करोगे, ब्रूनो फर्नांडिस को बीट कर पाना Portugal नेशनल टीम में आसान नहीं है। Not even Bernardo Silva comes close to Bruno Fernandes when he is on national duty. Then उसके बाद जाओ नेवेज बेनफिका, एक्सीलेंट प्लेयर जिनके ऊपर निगाहें हैं, ऑब्वियसली बात है मैनचेस्टर यूनाइटेड की। देन रूबेन नेवेज आपके जो फॉर्मर वूल्स के प्लेयर जिनके ऊपर बार्सिलोना की नजरें थी, लेकिन करेंटली अल हिलाल के लिए खेलते हैं। <clears throat> देन ऑब्वियसली बात है ओटावियो जो कि अल नसर के लिए खेल रहे हैं <coughs> इस वक्त पे। देन जाओ पलिनिया फुलम के लिए खेलते हैं, आपके बायर्न म्यूनिख की रडार पर थे एंड मोस्ट प्रोबेबली इस साल कोई बड़ा क्लब उनको डेफिनेटली लेकर जाएगा। देन डेनिलो परेरा पीएसजी के लिए खेलते हैं। एंड विटीनिया जो कि अगर अभी देखा जाए जो लास्ट यूसीएल फिक्सचर था पीएसजी का बार्सिलोना के अगेंस्ट, सॉरी जो आपका डॉर्टमंड के अगेंस्ट, उसमें स्टैंड आउट प्लेयर थे आपके Vitinha. He even outperformed Mbappe in that fixture. Then forward line की अगर बात की जाए, आई थिंक फ्रांस के बाद यहां पर सबसे ज्यादा रिच अगर अटैकिंग फ्रंट पर कोई और स्क्वाड है, that is Portuguese national squad. और यहां पर आपको मैं नाम अगर पढ़ के सुनाऊं तो फ्रांसिस्को कॉन्सेकाओ आपके जो पोर्तो को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और अभी पिछले मैच में फिनलैंड के अगेंस्ट दो बेहतरीन असिस्ट दिए थे उन्होंने, वो यहाँ पर है फॉरवर्ड लिस्ट में। देन जाओ फिलिक्स बार्सिलोना के लिए खेलते हैं, मेनली एटलेटिको मैड्रिड के प्लेयर हैं वो। देन डिएगो जोटा इंजरी से वापस आए, लिवरपूल के लिए अच्छा सीजन रहा उनका इंजरी से पहले और इंजरी के बाद भी डिसेंट खेले वो। Then Rafael Leao currently PSG के रडार पर हैं और एसी मिलान के लिए अच्छी परफॉर्मेंस रही है। पोर्चुगीज नेशनल टीम के लिए भी काफ़ी सही प्लेयर रहे हैं अभी तक रफाइल लियाओ, World Cup में हमने देखा था एंड देन हमने बाकी मैचेस में भी देख रखा है, ये अच्छा परफॉर्म करते हैं। देन पेड्रो नेटो आपके वूल्स के प्लेयर हैं, when he is on song he is one of the finest players to watch out when Portuguese national team is playing on the counter attacking system. Then cancel आपके जो गोंचालो रैमोस, आपको याद होगा स्विट्जरलैंड के अगेंस्ट World Cup में हैट्रिक मारी थी, जिनके चलते यहां पर Morocco वाले फ-, आपके मैच में क्रिस्टियानो Ronaldo को आपके, अ, फर्नांडो सैंटोस ने बेंच पर डाल दिया था। उसके बाद बारी आती है the one and only Cristiano Ronaldo, Saudi Pro League में धमाल मचा रहे हैं, सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक कर चुके हैं। लेकिन मेन मुद्दा ये आता है कि आखिरकार इस टीम को कोच कौन कर रहा है, and the name is Roberto Martinez. बहुत सारे लोग यहाँ पर Roberto Martinez को बहुत अच्छा कोच मानते हैं, बहुत सारे लोग नहीं मानते हैं। मेरा पर्सनल ओपिनियन Roberto Martinez को लेकर ये कि वो स्क्वाड के साथ परफॉर्मेंसेज निकलवा सकते हैं, लेकिन he is not the guy to win you trophies. हम सबने देखा है कि कैसे बेल्जियम की जो आपकी गोल्डन जनरेशन थी उसके साथ यहाँ पर लगातार नंबर वन रैंकिंग जरूर मेंटेन की आपके Roberto Martinez ने, लेकिन वहां पर कभी भी बेल्जियम नेशनल टीम कोई भी एक्ोलेट्स नहीं जीत पाई, कोई भी आपकी ट्रॉफी लिफ्ट नहीं कर पाई। और वहीं अगर मैं पोर्चुगीज नेशनल टीम की बात करूं तो ये भी आपकी पोर्चुगीज हिस्ट्री में, फुटबॉलिंग हिस्ट्री में आपकी गोल्डन जनरेशन है। ये पहला ऐसा स्क्वाड है जो कि हर फ्रंट पर मजबूत है। अगर जैसे कि मैंने कहा, अगर आपको दुनिया के यू, सॉरी यूरोप के अगर आपको तीन बेहतरीन स्क्वाड प्रेफर करने को बोला जाएगा तो उसमें आप एक शायद जो स्क्वाड है वो पोर्चुगीज नेशनल टीम का जरूर नेम करोगे। अब इस टीम में सारी सा, आप बोलोगे हर पोजीशन पे आपके बेहतरीन प्लेयर है, लेकिन इस टीम में सबसे बड़ी दिक्कत जो है ना, जो मैं यहाँ पर हर बाकी टीमों के कंपैरिजन में एक्सपीरियंस करता हूँ कि इस टीम में यूनिटी नहीं है। अगर आप अर्जेंटाइन नेशनल टीम को देखो, क्योंकि इस वक्त पे वो वर्ल्ड चैंपियन है, तो ऑब्वियस सी बात है कंपेयर अगर मैं किसी टीम से करूंगा या फ्रांस नेशनल टीम से अगर मैं कंपेयर करूं, इन दोनों टीमों में जो मेन आपकी जो एक स्ट्रेंथ आप बोलोगे है वो ये कि दोनों टीमें बहुत ही यूनाइट होकर खेलती हैं। पोर्चुगीज नेशनल टीम आपकी टैक्टिकल साइड पे आप बोलोगे काफ़ी सही बन सकती है अगर प्लेयर्स को राइट एरियाज में यूज़ किया जाए। अभी तो अगर रिकॉर्ड देखा जाए तो पोर्चुगीज नेशनल टीम यहाँ पर Roberto Martinez के अंडर हारना जान ही नहीं रही है, लेकिन वही वाली बात है कि ये रिकॉर्ड आपका फर्नांडो सैंतोस के अंडर भी था यहाँ पर जब आप World Cup में एंटर कर रहे थे। लास्ट टाइम राउंड ऑफ 16 में एलिमिनेट हो गई थी यहाँ पर Portugal नेशनल टीम, और उसके बाद अभी अगर हम देखें तो आपने यहाँ पर Quarter Finals में पोर्चुगीज नेशनल टीम को Morocco के हाथों एलिमिनेट होते देखा था। अब मेन जो इशू रहा है वो ये है कि इस Roberto Martinez के सिस्टम में Ronaldo को कैसे फिट किया जाएगा, मिडफील्ड कॉम्बिनेशन क्या होगा, आपका फुल बैक जो प्रेफरेंस होगी वो क्या होगी, क्योंकि इस साल में आपके अगर देखा जाए तो जाओ कैंसेलो की परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं रही जितनी आपकी डिएगो डेलो की परफॉर्मेंसेज रही हैं। नूनो मेंडेस खेलेंगे आपके यहाँ पर फुल बैक रोल में, या फिर आप किसी और प्लेयर को प्रेफर करोगे। यहाँ पर रूबेन डियास के अलॉन्ग साइड आपके गोंचालो इनासियो खेलेंगे, या पेपे खेलेंगे, या आपके एंटोनियो सिल्वा खेलेंगे, या फिर ये बैक थ्री के सिस्टम में जाएंगे। और मिडफील्ड कॉम्बिनेशन क्या होगा? हाँ, तो सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि आखिरकार मिडफील्ड कॉम्बिनेशन क्या होगा। ऑब्वियसली बात है यहाँ पर जाओ नेवेस खेलेंगे, ब्रूनो फर्नांडिस खेलेंगे, लेकिन तीसरा मिडफील्डर कौन होगा? क्या बर्नार्डो सिल्वा खेलेंगे, या फिर यहाँ पर आपके रूबन नेवेस खेलेंगे, या फिर आप यहाँ पर किसी और प्लेयर को जगह बनाते देखोगे। फॉरवर्ड लाइन में आपको दो सेंटर फॉरवर्ड फॉर्मेशन प्रेफर करनी है, या आप फ्रंट थ्री के साथ जाओगे, और फ्रंट थ्री अगर जाओगे तो डेफिनेटली आप यहाँ पर राफेल लियाओ को स्टार्ट देना प्रेफर करोगे। देन राइट विंग के ऊपर आप किसको खिलाओगे, सेंट्रल फिगर आपके इस अटैक का कौन होगा? क्या गोंचालो रैमोस को स्टार्ट मिलेगा, डिएगो जोटा को स्टार्ट मिलेगा, या फिर यहाँ पर आपके जाओ फिलिक्स या क्रिस्टियानो Ronaldo? तो ये देखो इस टीम में अगर हम देखें तो काफी पेसी फुटबॉल खेली जा रही है। Ronaldo वहां पर सऊदी प्रो लीग में रिकॉर्ड आफ्टर रिकॉर्ड ब्रेक करके आए हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर आप बोलोगे भाई जाओ फिलिक्स और बाकी प्लेयर्स के कंपैरिजन में Ronaldo को प्रेफर करना बिल्कुल सेंस बनाता है। लेकिन जो पेस रहती है यहाँ पर पोर्चुगीज अटैक की अंडर आपके Roberto Martinez, क्या उसमें Ronaldo को वो प्रेफर करेंगे एज अ स्टार्टर? अब देखो Ronaldo जैसे फिगर को आप ड्रॉप तो नहीं कर सकते, और Ronaldo जिस परफॉर्मेंस लेवल पर अभी आ रहे हैं यहाँ पर, आप उनको ये भी नहीं बोलोगे भाई आप नीचे बैठ जाओ, ठीक है ना, आप बेंच पे चले जाओ।
अब यही गलती फर्नांडो सैंतोस ने की थी ना। फर्न अगर मैं यहाँ पर Portugal Portugal नेशनल टीम के ग्रुप की बात करूँ तो उनको यहाँ पर टर्की, जॉर्जिया और चेक रिपब्लिक को फेस करना है। Portugal नेशनल टीम इस ग्रुप से टॉप करनी चाहिए बड़े आराम से, लेकिन जो अनप्रिडिक्टेबल नेचर है यहाँ पर पोर्चुगीज नेशनल टीम का, वो सबसे बड़ा सरदर्द बनता है यहाँ पर Portugal के लिए। हमने देखा था कि कैसे यही सेम स्क्वाड आपका Morocco अगेंस्ट घुटनों टेक गया था। मेंटालिटी इशू मेन रहा क्योंकि उस मैच में यहाँ पर आपका सबसे बड़ा प्लेयर जो था वो बेंच के ऊपर था। अब अगर मैं सीजन वाइज देखूंगा तो डेफिनेटली आप बोलोगे यहाँ पर बर्नार्डो सिल्वा ने प्रीमियर लीग जीती है और यहाँ पर उनका अगर देखा जाए परफॉर्मेंस लेवल भी काफ़ी डिसेंट रहा है, तो आप उनको प्रेफर करोगे। Then आप यहाँ पर बोलोगे कि जिस तरह का रिकॉर्ड यहाँ पर बर्नार्डो सिल्वा के अलॉन्ग साइड ब्रूनो फर्नांडिस का है और अभी पिछले मैच में दो गोल स्कोर किए हैं, तो आप डेफिनेटली उनको प्रेफर करोगे। बट मेन मुद्दा वहीं आ जाता है जहाँ पर आपके जो बैकलाइन फॉर्मेशन है, जो बैकलाइन आपकी प्रेफरेंस है वो क्या होगी। डेफिनेटली आपके गोलकीपिंग डिपार्टमेंट में आप यहाँ पर डिएगो कोस्टा को ही स्टार्ट दो क्योंकि वो आपकी नेशनल टीम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इतने काफ़ी टाइम से। ठीक है, आपको रुई पत्रिसियो पसंद होंगे, जोजे साहब बोलोगे, बट अगर बॉल डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए और जो सेटअप रहता है यहाँ पर आपके बिल्डअप फ्रॉम द बैक का आपके Roberto Martinez के सिस्टम के अंडर, तो वहां पर आप प्रेफर करोगे कि आपको गोलकीपर थोड़ा अपनी लाइन से निकलकर बाहर आने वाला हो, स्वीपर कीपर गोलकीपर हो। अब देखो इस Portugal नेशनल टीम का जो सफर मैं देख पा रहा हूं वो यहाँ पर मैक्स टू मैक्स में सेमीज तक देख पा रहा हूं। इस टीम में काबिलियत है जीतने की, ये टीम अगर चाहे, ये टीम अगर अपने पे आ जाए तो यहाँ पर हर tournament जीत सकती है, क्या World Cup क्या यूरोज। लेकिन इस टीम में जो मेन कमी मैं मैं फील करता हूँ, मैं देखता हूँ इतने लंबे टाइम से Portugal नेशनल टीम को फॉलो कर रहा हूँ, वो मेन दिक्कत है यूनिटी की। I mean players अगर यहाँ पर Ronaldo के लिए यूरोज खेल रहे हैं, प्लेयर्स यहाँ पर अगर इस बात को ध्यान में रख के खेल रहे हैं कि भाई Ronaldo का ये आखिरी tournament हो सकता है तो हमें जीतना है, मेरे ख्याल में इससे बड़ी मोटिवेशन उनके लिए ये होनी चाहिए कि हम Morocco के हाथों हारे थे, हम World Cup से बाहर हुए थे, Ronaldo was not even you know in the starting eleven, और वहां पर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि हम उस मैच को जीत कर सेमीफाइनल में लेकर जाएं अपने आप को, हम वो नहीं कर पाए। I think हर एक इंडिविजुअल को, एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं देखना चाहता हूँ ना कि मैन सिटी के प्लेयर्स किस तरीके से यहाँ पर रिएक्ट करते हैं। जाओ फिलिक्स जिनको इतना ओवर प्रोटेक्टेड रखा गया है अभी तक उनके पूरे करियर में, वो किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। गोंचालो रैमोस जिनको प्रेफर किया गया over Cristiano Ronaldo in that World Cup game against Morocco, वो किस तरीके से यहाँ पर रिएक्ट करते हैं। क्योंकि देखो आप बर्नार्डो सिल्वा को देखोगे वो मैन सिटी के लिए कुछ और फुटबॉल खेलते हैं, वो यहाँ पर पोर्चुगीज नेशनल टीम के लिए कुछ और फुटबॉल खेलते हैं। रूबेन डियास का परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे मैन सिटी के लिए बहुत लीडरशिप वाला रहता है, लेकिन वही रूबेन डियास यहाँ पर जब पोर्चुगीज नेशनल टीम के लिए खेलते हैं तो उनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहता है। सारे बा, सारी बातें, सारे स्टैट्स सब कुछ साइड हो जाते हैं जब आप यहाँ पर मेन इवेंट में पार्टिसिपेट करते हो। आपने क्या क्या क्वालिफायर्स में, आपने क्या क्या फ्रेंडलीज में, वो सारी बातें साइड हो जाती हैं।
आप मेन इवेंट डे वाले दिन क्या कर रहे हो वो मेन मुद्दा रहता है डिस्कशन का। और मेरे हिसाब से इस ग्रुप में अगर पोर्चुगीज नेशनल टीम टॉप नहीं करती है, I think they should be really ashamed of themselves, because इस, इस पूरे ग्रुप में उनके सामने एज सच कोई बड़ा फिगर नहीं है, ना चेक रिपब्लिक है, ना जॉर्जिया है, ना टर्की है। इनके पास जो प्लेयर्स हैं यूरोप के टॉप फुटबॉलिंग इंस्टीट्यूट्स में खेल रहे हैं, तो बड़ी आसानी से इनको जीतना चाहिए। अगले राउंड में जाकर इनको कौन सी टीम मिलती है वो तो अब वक्त ही बताएगा, लेकिन यहाँ पर मेरे हिसाब से as the tournament will progress तो Roberto Martinez को अपनी प्रिफर्ड इलेवन थोड़ा और सोचने का मौका मिलेगा, बट इनिशियली उनको Ronaldo को स्टार्ट देना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पर पोर्चुगीज नेशनल टीम की स्टार्टिंग इलेवन डिसाइड कर रहा हूँ तो मैं डेफिनेटली यहाँ पर आपके, आ, आपके यहाँ पर डिएगो कोस्टा को स्टार्ट दूंगा, देन डिएगो डेलो मेरे खेलेंगे यहाँ पर राइट बैक के तौर पे। देन देखो पेपे और रूबिन डियास, अब देखा जाए अगर तो पेपे के पास वो पेस नहीं है, पेपे के पास वो आप बोलोगे यहाँ पर आ, वो एनर्जी नहीं बची है। आई थिंक मैं पेपे से ऊपर, मुझे पता है कि पोर्तो के लिए पेपे का सीजन बहुत शानदार रहा है, लेकिन मैं फिर भी एंटोनियो सिल्वा को प्रेफर करूंगा। He is quick on the ball, he can play the ball, he is a ball playing centre back. Then Ruben Dias obviously because he is the leader of that Man City defence line, तो रूबिन डियास को प्रेफर करूंगा। Then Nuno Mendes you know needs to start. Unfortunately World Cup Nuno Mendes अच्छा खेल रहे थे बट वो इंजर्ड हो गए थे, तो इस चक्कर में वहाँ पर काफ़ी काफ़ी ज़्यादा सेटबैक फेस करना पड़ा था वहाँ Portugal नेशनल टीम को। Nuno Mendes as the left back. Then मेरे हिसाब से यहाँ पर जाओ नेवेस खेलेंगे आपके डेफिनेटली मिडफील्ड में। देन आपके मैं चाहूँगा कि मैं यहाँ पर स्टार्ट दूँ आपके पलीनिया को। Joao Palhinha should start because Joao Palhinha deserves to start in this, in this Portuguese national team, because एक out and out number six player हमें मिल जाएगा। आपका सेट पीसेस पे काफ़ी ज़्यादा थ्रेट क्रिएट कर सकते हैं वो, and he has that knack of scoring goals. Fulham के लिए भी उन्होंने इस सीजन में काफ़ी बड़े गोल स्कोर किए थे, काफ़ी मैच विनिंग गोल स्कोर किए थे, तो वो भी यहाँ पर एक पॉइंट ऑफ डिफरेंस बन जाता है। Then obviously number ten role में the undisputed player in this Portuguese national team. आपको ब्रूनो फर्नांडिस पसंद हो नहीं पसंद हो फर्क ही नहीं पड़ता, इस Portugal नेशनल टीम का सबसे कंसिस्टेंट प्लेयर पिछले चार साल का कोई रहा है अगर, तो दैट इज ब्रूनो फर्नांडिस। आप यहाँ पर स्टैट्स वाइज, परफॉर्मेंस वाइज, अगर आपने मैचेस देखे हैं यहाँ पर पोर्चुगीज नेशनल टीम के, तो आपको पता होगा ब्रूनो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और <clears throat> even against Morocco he was the only one who wanted to win that game other than Cristiano Ronaldo, क्योंकि और प्लेयर ट्राई ही नहीं कर रहे थे। देन उसके बाद ऑब्वियस सी बात है राइट विंग के ऊपर अब देखो आप यहाँ पर फ्रांसिस्को कॉन्सेकाओ को खिला सकते हो या फिर आप बर्नार्डो सिल्वा को खिला सकते हो, वो आपकी प्रेफरेंस है आप किसको यूज़ करना चाहते हो, क्योंकि बर्नार्डो सिल्वा अगर खेलेंगे तो वहाँ पर एक फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाएगी कि आपको एक नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा यहाँ पर अगर आप मिडफील्ड में ऑप्शन बढ़ाना चाहते हो तो। देन सेंट्रली तो मैं प्रेफर करूंगा यहाँ पर क्रिस्टियानो Ronaldo को as a number nine, and then definitely as a left wing player यहाँ पर चॉइस आपकी रहेगी कि आप डिएगो जोटा को इनसाइड फॉरवर्ड यूज करना चाहते हो या राफेल लियाओ को आउट एंड विंगर के तौर पर यूज करना चाहते हो या फिर आप जाओ फिलिक्स को as a inside forward use करना चाहते हो, क्योंकि ऑप्शंस आपके पास अच्छे खासे हैं।
Even Pedro Neto won't be a very bad pick right wing के ऊपर। अगर आप सिस्टम में थोड़ा सा काउंटर अटैकिंग खेलना चाहते हो तो आई थिंक यहाँ पर आपके पेड्रो नेटो भी काफ़ी अच्छी पिक हो सकते हैं। तो मेरे लिए Portugal नेशनल टीम बिल्कुल कंप्लीट पैकेज है। एक एक मैच विनिंग कॉम्बिनेशन जो एक आपका बनना चाहिए इस स्क्वाड से, वो बन सकता है। But everything depends on the manager. He needs to have that mentality that this team needs to win Euros 2024 and this is not something जो कि हम out of the blue expect कर रहे हैं। अगर स्क्वाड वाइज देखा जाएगा, Portugal नेशनल टीम कम से कम फाइनल खेलनी चाहिए, लेकिन क्योंकि Roberto Martinez का सीवी इतना स्ट्रांग नहीं है, अगर मैं देखूं बड़ी टीम्स को मैनेज करते में, बड़े प्लेयर्स को मैनेज करते में, तो इसीलिए मैं उम्मीद कम लगाए बैठा हूं। इसीलिए मैं यहां पर अपनी होप भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं कर रहा। But I really want Cristiano Ronaldo to hang his boots in international career, you know, with with another आपकी यूरो यूरो लीग ट्रॉफी। तो यहाँ पर मैं चाहूँगा कि ये जो Euro 2024 का खिताब है वो Ronaldo जीतें और अपने International करियर को अच्छे हाई नोट पे अलविदा बोलें, because uh, 2026 World Cup आते आते उम्र और बढ़ेगी, कंट्रोवर्सीज और बढ़ेंगी। तो मैं चाहता हूँ कि अगर यहाँ पर ये उनका आखिरी tournament है तो वो जीत कर बाहर जाए। बट वो कहते हैं ना कि हर चीज़ जो हम चाहते हैं वो पूरी नहीं हो पाती। हमने चाहा था कि वो 2022 का World Cup जीत जाए, बट वो चीज़ पूरी हो नहीं पाई थी। बट मैं चाहता हूँ कि Roberto Martinez मुझे गलत प्रूफ करें, पोर्चुगीज प्लेयर्स मुझे गलत प्रूफ करें। देखते हैं बाकी क्या होता है क्या नहीं होता है। आप लोग बताइए भाई, आपके हिसाब से इस Portugal नेशनल टीम का जो ये स्क्वाड है कितना पोटेंशियल होल्ड करता है, क्या ये वाकई में Euro 2024 जीत सकता है और इनके लिए स्टैंड आउट प्लेयर कौन होगा? मेरे लिए तो स्टैंड आउट प्लेयर डेफिनेटली मैं पिक करूंगा, तो that would be Bruno Fernandes and Cristiano Ronaldo. आपका स्टैंड आउट प्लेयर इस tournament का Portugal नेशनल टीम से कौन होने वाला है वो बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। video लाइक जरूर करिए, कमेंट जरूर करिए एंड यहाँ पर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि इस पूरे Euro में, इस पूरे कोपा अमेरिका में मैं आपको फुल टू एंटरटेनमेंट देने वाला हूं। चलिए मैं आपसे लूंगा अलविदा, मिलूंगा आपसे अगले Squad Review के साथ। कौन सा चाहिए वो बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ बाय बाय, टेक केयर।